Hello everyone, this is Ruby and you're watching my channel Ruby Shairavat Vlog. Welcome back to the new video of In The Look Thursday Market. जिसने इससे पहले के parts नहीं देखे हैं मेरे In The Look Market के, वो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, बाकी मैंने जो link है वो description में डाल दिया है, अब वहां से भी देख सकते हैं. किसी को भी कुछ location का issue है इस market में, कि कहां आना है, कौन सी shop है, किसके बारे में बात कर रहे हो, आप ये shop कहां पढ़ती है, तो location वीडियो ज़रूर check करिएगा पहले, ये वीडियो देखने से पहले, ताकि आपको आसानी हो location जानने के लिए, कि इस market में कौन सी famous shops हैं, कहां पर क्या-क्या मिलता है specially, ठीक है, ये market लगती है, सुभे साथ बजे लग जाती है, शाम के चार-पांच बजे तक लगी रहती है, और सिर्फ Thursday वाले दिन लगती है, ये weekly market है, कुछ shop है इस market की, जो कि आपको बाकी days भी open मिलेंगी, पर वो बहुत कम shops होती है, ठीक है, अगर आपको अच्छे से shopping करनी है, तो आप Thursday वाले दिन आईए, यहां पर आपको भर-भर के branded stuff मिल सकता है, वो भी बहुत ही reasonable prices पर, और पट्री, Metro Station के नीचे का जो पट्री market है न, वो आपको सुभे 9-10 बजे के अस-पस लग जाता है, जो पिछली दो बार से लगनी रहे, पिछली बार तो शायद MCD का इशू था, इस बार तो बारिश बहुत थी, तो इस बज़े से नहीं लगा था, और आज मैं आपको गली number 6, जो है, उसकी एक बहुत ही famous शॉप दिखाने वाली हूँ, जहां पर मैं हमीशा आपको दिखाती हूँ, नरेश भाई के सामने ये शॉप है, उनके बिकुल opposite, और यहां पर मैं आपको हमीशा दिखाती हूँ, तीन सो रुपे की कुर्टी मिलती हैं, बहुत ही awesome सी कुर्टी मिलती हैं, वो वाली मैं आपको शॉप दिखाऊंगी, और इसमें और भी क्या-क्या नया variety I.E.V.R. वो आपको दिखाऊंगी, सिर्फ इस एक शॉप में मैं आज आपको घुमाने वाली हूँ, इसमें आपको तीन सो रुपे की कुर्टी मिलेंगी, पूरा सेट भी मिलेगा, यह जो भी आप देख रहे हैं, यह तीन सो रुपे की कुर्टी है, जो की बहुत ही beautiful सी है, इसमें जो पूरा सेट आपको मिलेगा, वो साड़े चार सो रुपे का होगा, उसमें आपको कुर्ती, सेट, प्लस, पेंड, पित, तो पट्टा मिल जाएगा ये फिलहाल आप सिर्फ वन पीस ड्रेस टाइप लुक में देख रहे हैं जो ये तीन सु रुपे की आपको मिलेगी इससे बेस्ट आपको मिलने सकता आप ये देखे, ड्रेसेस देखे, आप ये जॉर्जट की ड्रेस है, कितनी सुन्दर लग रही है पूरी नेक पे पूरा फुल वर्क हो रखा है और सिर्फ मात्र तीन सु रुपे में ये ड्रेस की मैं बेक सेट दिका रही हूं आपको, ये है इसका फ्रेंट और ये लिबास की कुर्ती है ब्रेंडड वो ही मैं कही ओना on, जैंज ब्रेंडड लिबास की कुर्ती है आपको तीन सु रुपे में मिल रही है और कया चाहिए, एक और वन पीस ड्रेस, ये थोड़ा काफटन जो लुक में है, वो मिल रही है इस बार भीया ने इस तरह की ड्रेस भी बहुत रखी थी नहीं तो जादतर कुर्टीज मिल जाएंगी आपको अच्छा और जम सूट लेने हैं तो वो भी और यहार एक यह ड्रेस देखिए इसको मैंने बाद में भी जब यह वीडियो एंड हो रहा होगा ना तब भी मैंने इसे आपको दिखाऊंगी बहुत ही सुन्दर है बहुत जॉर्जट की ड्रेस है जॉर्जट भी नहीं शिफॉन है ठीक है शिफॉन का फैब्रिक है और यह नेक इसका इतना सुन्दर था ओसम इसकी एल्बो तक की स्लीप थी बहुत ही प्यारी थी इसको मैं पूरा आपको दिखाऊंगी वीडियो के पैंड में इसकी पूरी अच्छे से लुक दिखाऊंगी बहुत ही वन पीस द्रेस थी आप उसे किसी भी वे में पहन सकते एक और जॉर्जट की ड्रेस है लखनवी चिकनकारी का इसकी उपर काम हो रखा है रेड में ही सेल्फ प्रिंट में हो रखा था और नीचे इसका वर जाएंगी विद पैंट किसी में दुपट्टा होगा किसी में नहीं होगा पर टॉप और बॉटम जरूर होगा ये काफी हैवी था इसके ओपर ये ना पूरा सीक्विंस का काम हो रखा है और इसके साथ आइधिंग स्कूर्ट थी इतना मुझे द्यान है एक और था ये पू किया तो crop top type dress थी गुयत जो मिंत्रा या मीशो पे जिढर इंटती है न सूर्टिया कुट्थि की मतलब वह भी यह से जाती है एक आमैर भाई की shop से भी जाती है किया एक यहां से भी जाती है आपने देखा भी होगा इस तरह की dresses मिंत्रा और मीशो पे और वहाँ पर फिर रेट ऑनलाइन क्या होते हैं बैस्ट है ना यहाँ आके ले लो अगर आप आ पा रहे हो टाइमली इस और फिस कह रही इस मार्केट में यह सारी साड़ी 400 वाली dresses आप देख रहे हैं यह भी बड़ी सिंपल सोभर सी थी इसमें 2-3 कलर ऐसे shades थे cotton की थी यह grey कलर की इसकी sleeves सी ऐसे pink सामने peach कलर का front आएगा side में black कलर का था तो contrast जो color combination था ना काफी अच्छा किया हुआ था इस dress का मतलब look wise बहुत अच्छी थी और pure cotton में थी यह dress एक और यह लिबास की है yellow कुर्टी जो अभी है मैंने turn कर दी यहाँ पर लिबास की w की इस तरह के तो आपको मिली जाएंगे राम से मिल जाएंगे और यह चिकन कारी white color की cotton की सिर्फ कुर्टी थी जो की 300 रुपे में आपको मिलेंगी यह सारी अब 300 रुपे वाली कुर्टी आ रही है जो भी dresses है जम सूट मिल जाएंगे बड़े प्यारे प्यारे यहाँ पे और gown भी बहुत अच्छे अच्छे मिल जाएंगे आपको इस shop पे यह मैं brand देखने की कोशिश कर रही हूँ जो कर नाखा मियाप कोशिश हुई मेरी यह गुर्टी अच्छे लग रही थी simple सी थी और crepe fabric में थी यह और बड़ा soft crepe था hard crepe नहीं था बिलकुल भी एक और यह one piece dress है sleeveless थी और थोड़ी long में थी यह थोड़ा सा जो आजकल चल रहे है फ्रॉक वाले look में बहुत heavy घेर नहीं मिलेगा आपको पर मिल जाएगा ठीक है इसमें पूरा इसे neck पे ना यह मोती लगे में पूरा pearl का काम हो रखा है इनकी shop पर अगर आपको आना है तो गली नंबर 6 में आएगा जो blue color का transformer की तरफ से आप आएंगे न तो opposite यह गली नंबर 6 मिलेगी और जैसी आप entry करेंगे तो right side में यह shop मिलेगी आपको left side में नरेश भाई की shop होगी जो footwear वाले भाईया हैं उनके बिलकुल opposite यह shop आपको मिल जाएगी यह काफी बड़ी shop है इनकी और यह open हो जाती है साड़े साथ बज़े के अबाद open होती है साड़े साथ पुनियाट तक यह shop open हो जाती है और इनके यह ही भाईया हैं जो बहार table पे भी लगाते हैं इनकी शॉप के भी है वो जो 100-100-200 रुपे की कुर्ती भी देते हैं तो यही होती है और जो की rate और कम मिल जाता है आपको यह देखे सब में लिवास बीबा इनकी दिखा रही हो आपको फिलाल सारी कुर्ती सी जो भी आप देख रहे हैं इसमें आपको वनपीस ड्रेस भी दिख रही है ऐसी सिंपल फ्रॉक यह फ्रॉक वाले लुक में पूरी थी मदब थोड़ा सेंटर से तो पैक था और पूरा नीचे पूरा फ्रिल वाले लुक में था यह बहुत ही ओसम है हर तरह की कुर्ती आपको मिल जाएगी सिंपल सोभर भी मिल जाएगी स्टाइलिश भी मिल जाएगी पार्टी वियर भी मिल जाएगी वेस्टरन कुर्ती मिल जाएगी वेस्टरन गाउन टाइप मिल जाएगी वेस्टरन ड्रेसिस मिल जाएगी आपको हर तरह का मतलब one stop solution है देखा जाए तो girls के लिए अराम से आओ शॉपिंग करो और शॉप में बहुत भीड नहीं मिलती है यहाँ पे एक चीज अच्छी है क्योंकि यह शॉप थोड़ी बड़ी है और अराम से तसली से आप शॉपिंग कर सकते हो यह देखिए यह पूरा one piece dress है यह अच्छी लग रही थी यह आप as it is पहन सकते है उसके साथ नीचे पजामी पहनने की भी आवशकता पिल्कुल नहीं है यह भी dress बहुत अच्छी है इसका fabric बहुत प्यारा था यह shrug वाले look में थी और बहुत ही soft fabric था यह देखो मैं पूरी dress दिखाती हूँ आपको इसमें आपको inner मिलेगा ऐसे ही blue color का पूरा और यह साथ में shrug मिलेगा यह excel size था बहुत अच्छी dress लग रही थी क्योंकि कहते हैं कभी-कभी किसी dress का fabric इतना पसंद आता है बहले उसका design उतना अच्छा हूँ लेकिन उसके पहनने का मन कर जाता है specially season में summer मतलब rainy season है थोड़ा चिप-चिपा सा मौसम रहता है तो इसमें हमें soft प्यारे ऐसे हमारी जो body यह उसको ऐसे सुहाते हुए कपड़ी अच्छे लगते है यह देखो एक और मैं आपको one piece dress दिखा रही हूँ भर-भर के थी इस बार भीया ने बहुत अच्छा collection लेकर आए वे थे इसलिए मेरी इनकी shop की इस बार वीडियो भी काफी लंबी बनी है क्योंकि था ही इतना अच्छा अच्छा collection इसके बावजूद भी बहुत कुछ छूट गया है मेरे से कि दिखाना था इतने अच्छे अच्छे collection थे देखो one piece dress ले लो इसे पजामी के साथ पहन लोगे तो suit बन जाएगा court set बन जाएगा या as it is भी पहन सकते हो एक और यह यह पूरे कुर्टी वाले look में थी sizes यहां पर आपको मिल जाएंगे big sizes भी मिल जाते हैं मतलब जो भी आपको plus sizes चाहें वो अराम से हम मिल जाएंगे extra small से लेके बड़े size में हाँ पर यह होता है कि किसी किसी में सिर्फ वही एक size मिलता है जो आपको पसंद आई suppose कोई कुर्टी यह यह पसंद आई इसमें big size ढूंड रहे तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है बस वो पस इसी वज़े से rate भी तो कम है पर इनके यह अंतर आ जाता है यह थोड़ा shrug type look में यह कुर्टी थी हर तरह का color हर तरह का design मिलेगा मैं इसके बाद कौन सी वाली नहीं लेकर आने वाली हो जैसी यह change करूंगे तो कुछ और मिलेगा अब यह देखे पूरा party wear look में यह dress है देखा जाये तो और यह सर्फ आपको मातर 300 रुपे में मिल रही है क्या मतलब हो मस्त वाली डील है देखा जाये तो इसके साथ ऐसे नीचे इसके साथ skirt अटेच है पुरी long dress है तो इसमें आपको देख लेगिंग्स पहनने की भी जरूरती है साथ में कुर्ती प्लस skirt वो वाला look आ रहा है इस rate में यार नहीं मिलता है इतने तसल्ली से शॉपिंग कर सकते हो आप यहां आते हो तो फिल्कुल must visited shop है यह इंदर लोग market की जरूर आना जब time मिले आपको Thursday वाले दिन कोशिश कीजेगा और कोशिश कीजेगा जल्दी आने की इस shop के अलावा बाकी जगों की भी शॉपिंग कर सको time ले आओगे तो और मस भर-भर के शॉपिंग कर के जोब में यह एक होंगी यह एक और बीवा की है तो इसका jeans का fabric लग रहा था लेगिन fabric इतना thick था नहीं किसी को अगर इस तरह की dresses भी पसंदे तो ले सकते हैं यह देखी यह बहुत small size था मुझे तो ज़्यादा तर पसंदी इनकी वह वाली आती है जिनके size इतना small होता है extra small यह small size वाली यह देखो यह पूरा sweater था यह मुझे बड़ाई फ़नी सा लगा इस season में ने इस type की dress देखना तो मैंने का cover की जाए यह आपके नीज तक आएगी इतना था और पूरा वुलन थी यह dress पता नहीं भाया ने क्यों रखी हुई थी देखके भी अजीब सा लगा इस season में का वुलन ड्रेस यह देखे जम सूट है यह यह मैंने सोचा था कि शायद मुझे आ सकता है पर मुझे फिर डाउट हुआ इस फिर मुझे क्योंकि size कहीं ने दिख रहा था तो मेभी शायद नहीं आता यह वाली ड्रेस भी बहुत अच्छे लगी थी पर यह भी extra small size की थी अब यार extra small size जिनके हैं ना वो लखी ही होंगे इतने पतले दूबले अराम से इने कुछ भी बिना दो हमारा तो भीयन नहीं है इतने पतले दूबले हम कब होंगे पता नी यह कुर्टी थी इसके साथ भी skirt attached थी ब्लू वाली जो है यह जो मैं आपको अब यह shirt दिखा रही हूँ यह वाले हाँ यह वाले थे ना यह आपको इस साइड वाले यह वाले हाँ यह वाले आपको 200 रुपे के मिल जाएंगे यहां पर यह सिर्फ shirt वाले look हैं कुछ-कुछ इसमें dress भी है पर ज्यादा तर आपके इस type की dresses हैं जो आपके hips cover कर सके इतने इतनी length होगी इनकी यह सब 200 रुपे में इस तरह की shirts मिल जाएंगे यह यह काफ़तान था यह वाला काफ़तान look में है यह कि यह था यह भी इतना ही होगा मतलब सब आपके knees के उपर उपर होगा और hips आपकी cover हो जाएंगी यह भी अच्छे लग रही थी थोड़ा काफ़तान look में थी 200 रुपे की dress अराम से आप पहन सकते हो यह plain ऐसे short था यह भी कुछ one piece dress टाए था यह सब वही था एकदम starting में भी आने लगाए वे थे यह सारी dresses यह जितने अभी आप देख रहे हैं यह थोड़ा कोट वाले look में लग रहा है पर इतना fabric उसका इतना मोटा था नी और यह सारी और यह इसमें ज्यादा था ना plus sizes थे small sizes बहुत कम थे यह भी कोई brand था मुझे ध्यान नहीं आ रहा है मेरे को pause करके मतलब आप देख ले ना कौन सा brand था यह थोड़ा कुड़ते वाले look में था मतलब काफ्तान look में कुड़ता look कह रही हूं यह starting में सब जितने अभी आप देख रहे हैं सब इसी same rate में है यह dress मैं आपको पूरी दिखाती हूं देखो कैसी dress है यह आपके knees तक तो यहां तक ऐसी आएगी और knees के नीचे यह क्या है यह क्या चला है आज की date मुझे नहीं पता यह नीचे ऐसा कुछ आएगा पिया तू मुझे तो आचा वह वाला something like feeling आ रही थी मुझे कुछ अजीब सी dress थी तानी क्या थी यह कहते हैं इस dress को मुझे वो भी नहीं पता कभी-कभी मतलब कुछ-कुछ dresses ऐसी होती है ना कि उन्हें देख के मैं पहले तो थोड़ी दिर तक हसते ही रहती हूँ यह है क्या क्यूं है किसले बनी है पर पहनते हैं लोगों का सब का अपना style taste होता है पर वो जो मैंने अभी green दिखाई ना उसके लिए भी आपको मतलब वो medium size ही होगा मतलब बहुत ही पतली दुबली किसी लड़की को आ सकती है और शायद उन्हें पर इतनी अच्छी लगेगी पता नहीं शायद medium भी या small size था बाकी ये तो सारे big plus sizes में ये भी आपको उसमें मिल जाएगी अराम से 200 रुपे में इक ये वाली dress देखिए इसका आप ये शरारा देखिए शरारा बोल लो या pen बोल लो शरारा ये काफी loose बड़ा था चौड़ा था मतलब और इसके साथ ऐसी plain आपको कुर्ती मिलेगी ये जो है मैं आपको दिखाती हूँ plain कुर्ती और इसके साथ इतना प्यारा ये इसकी paint थी ना 3300 रुपे का बहुत सुन्दर लग रहा था यार ये color combination जो था ना नीचे printed वो था और पूरा शरारा और उपर से ऐसे plain ये बहुत प्यारा लग रहा था मुझे ये sizes भी ये plus size था किसी को चाहिए तो ये देखो मैंने फिर आप लेकर आई हूँ मैं आपको ये अच्छे से दिखाने के लिए इसका इतना प्यारा गेरा आ रहा था मुझे नहीं मालू मैंने क्यों छोड़ी ये dress मुझे इसमें इतनो size नहीं समझ में आ रहा था कि क्या size है फूरत ही उसमें light print हो रहा था तो मुझे नहीं पता चरह था लेकिन it looks like very beautiful dress ये neck पे इतना सुन्दर काम हो रखा है यार कोई भी पहनेगा तो पहुत प्यारी सी लगेगी यार वो रड़की देखो कितनी प्यारी लग रही है और ये बिल्कुल इसके अंदर lining थी cotton की पहुत प्यारी लग रही थी इक ये black color की देखे कितनी सुन्दर इस पे काम हो रखी है पूरा ये thread work का काम है बहुत ही प्यारी कुड़ती लग रही थी ये पहने वे भी सुन्दर से लगेंगे इसके साथ ना paint थी chicken कारी वाली ये इसकी paint थी पूरा इस पे chicken का काम हो रखा है बहुत सुन्दर सी paint थी है और same rate पे इस rate पे मिलती कहा है चलिए इसी के साथ मैं अपना आज के वीडियो यहीं end करती हूँ आज के वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को like, share और subscribe करना बिलकुल ही मत भूलेगा मिलते हैं कल के vlog में तब तक अपना ध्यान रखिए, bye, take care, ta-da